Hello, welcome you all guys. तो आज हम लोग शुरू करने वाले हैं Chemical kinetics, जो कि आपका ट्वेल्थ के physical chemistry का काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये आपके JEE, NEET as well as board examination point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग इसको एक नए जोश और एनर्जी के साथ शुरू करते हैं। आप पेन और नोटबुक लेके बैठ जाइए, जो भी इंपॉर्टेंट बातें निकल के आएंगी आप पैरेलली से नोट करते जाइएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए, Chemical kinetics होता क्या है? It is the branch of chemistry which deals with the study of rate of reaction and factors affecting the rate of reaction. That means ये केमिस्ट्री का वो पार्ट है जो rate of reaction को क्या करता है, डिफाइन करता है, rate of reaction की स्टडी या उसके इंफॉर्मेशन के हमें देता है। तब ये rate of reaction है क्या? तो ये देखिए एक छोटा सा टर्म है जिसको सपोज that हम लोग क्या बोलते हैं, rate of reaction. ये जो होता है आपका change in concentration, right, delta C by delta T. ये ध्यान रखिएगा, rate of reaction क्या होगा, change in concentration by time taken. तो अब देखिए ये जो डेल्टा टी है ये डिपेंड करता है कि रिएक्शन फास्ट होगा, स्लो होगा, मॉडरेट होगा। That means उस रिएक्शन में जो कॉन्सेंट्रेशन चेंज में टाइम लगता है वो कितना है। तो चलिए जैसे देखते हैं इस डेल्टा टी के बेसिस पे हम जनरली इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। That is your types of chemical reaction. तो अब आप ध्यान से देख पा रहे होंगे कि टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन में जब आपका डेल्टा टी क्या हो, बहुत छोटा हो, राइट, तो उसको हम लोग बोलते हैं, राइट, वेरी फास्ट रिएक्शन। क्या बोलते हैं? वेरी फास्ट रिएक्शन, या सिंपली आप क्या बोल सकते हो उसे, फास्ट केमिकल रिएक्शन। तो फास्ट केमिकल रिएक्शन का मतलब क्या है कि डेल्टा टी आपका क्या होगा, वेरी स्मॉल। अब जैसे देखिए न्यूमरेटर में डेल्टा टी का वैल्यू अगर बहुत कम रहेगा तो ये ओवरऑल वैल्यू क्या होगा, बड़ा होगा, और बड़ा होगा मतलब rate of reaction क्या होगा, वेरी लार्ज। क्या होगा, रेट ऑफ, अगर हमसे पूछा जाए रिएक्शन क्या हो जाएगा, हाई। ये चीज आप क्लियरली समझ पा रहे हो कि जैसे आपको मैंने सिंपली बताया rate of reaction ये क्या होता है, change in concentration by time taken. तो चलिए चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन को हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, पहले हम लोग टाइम के रेस्पेक्ट में देखते हैं। अगर आपका टाइम बहुत ही कम हो, टाइम क्या हो, वेरी वेरी लेस हो, राइट, तो क्या होगा, rate of reaction अगर न्यूमरेटर बहुत छोटा हो जाए तो ओवरऑल वैल्यू क्या होता है, हाई होता है। rate of reaction क्या होगा, हाई होगा।
अब इस केस का अगर इस तरह के एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो आपका एसिड बेस न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है, राइट। तो आपको पता होगा एसिड के केस में मान लो मैं क्या ले लेता हूं एच सी एल, और बेस में क्या ले ले रहा हूं एन ए ओ एच। तो आपको पता है कि दोनों का क्या रहेगा, एक्वस सॉल्यूशन रहेगा। क्या रहेगा, एक्वस सॉल्यूशन। और जब ये रिएक्ट करेगा तो बनाएगा क्या, N A C L plus H two. अगर इस रिएक्शन की टाइम की बात करें कि ये टाइम कितना लग रहा है इस रिएक्शन को लगभग कंप्लीट होने में, तो ये जनरली आपका ten to the power minus fourteen second से लेके ten to the power minus sixteen second होता है। अब आप समझ पा रहे हो कि ten to the power minus fourteen second और ten to the power minus sixteen second कितना छोटा टाइम है, उतने कम टाइम में ये आपका रिएक्शन क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, राइट। तो इस तरह के रिएक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, वेरी फास्ट रिएक्शन। और टाइम क्या है, बहुत ही छोटा है, इसके वजह से rate of reaction क्या होगा, बहुत ही हाई होगा। That means आपका एच सी एल या एन ए ओ एच का जो कॉन्सेंट्रेशन है ये काफी रैपिडली चेंज करेगा, राइट। रीजन क्या है, rate of reaction क्या है, बहुत ही हाई है। नाउ अब जो दूसरा काइंड ऑफ रिएक्शन आपको देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है स्लो रिएक्शन। क्या, किसकी बात करेंगे, स्लो रिएक्शन या स्लो केमिकल रिएक्शन। तो बताओ स्लो रिएक्शन में क्या होगा, आपका जो ये डेल्टा टी है ये क्या होगा, लार्ज होगा। अगर ये डेल्टा टी का वैल्यू हम बहुत बड़ा कर दें तो ये rate of reaction का वैल्यू क्या हो जाएगा, बहुत ही छोटा हो जाएगा, राइट। तो इस केस में आपका जो डेल्टा टी है वो क्या होगा, वेरी लार्ज, एक बड़ा वैल्यू निकल के आएगा। और जब आपका डेल्टा टी लार्ज होगा तो गाइज बताओ rate of reaction, rate of reaction अपना क्या होगा, rate of reaction हम लोग क्या बोलेंगे बताओ, सिंपली क्या होगा, rate of reaction यहां हाई है तो ये क्या आ जाएगा आपका low, very small. Rate of reaction क्या रहेगा, बहुत ही कम रहेगा। अब इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो आपको पता है रस्टिंग ऑफ आयरन, आयरन क्या होता है, काफी टाइम लगाता है रस्ट लगाने में, राइट। इवन आपने जो है जूनियर क्लासेस के अंदर नाइन टेंथ के अंदर भी पढ़ा होगा इस तरह के रिएक्शंस कि जैसे आपको बर्स्टिंग ऑफ बैलून है क्या होता है, फास्ट रिएक्शन का टाइप है। तो वैसे इस तरह का जो रस्टिंग ऑफ आयरन है क्या है, बहुत ही स्लो रिएक्शन है। आपको पता है कि क्या होता है, यहाँ पे फेरस जो है ऑक्सीजन और मॉइस्चर के प्रेजेंस में, किसके प्रेजेंस में, मॉइस्चर के प्रेजेंस में किसमें कन्वर्ट हो जाता है, F E three O four, right. अब रिएक्शन को आप बैलेंस कर सकते हो। बैलेंस करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, टू ओ टू ले लेंगे, ऑक्सीजन फोर हो गया और यहाँ पे क्या ले लिए हमने थ्री एफ ई, राइट। तो इस तरह का रिएक्शन जो है आपका क्या होगा, ध्यान से देखिए, इस तरह का रिएक्शन आपका क्या होगा, रस्टिंग का एग्जांपल, या वाटर रहेगा तो भी आपको समझ सकते हो क्या होगा। तो इस तरह का रिएक्शन आपका क्या कहलाता है, वेरी स्लो रिएक्शन। इवन इस रिएक्शन के एग्जाम्पल में जैसे आपके पास क्या है कि H two plus O two मिलके आप क्या बना रहे हो, वाटर बना रहे हो, एच टू ओ, राइट। तो इसको बैलेंस करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे टू लगाना पड़ेगा।
तो अब ये रिएक्शन भी जो है, ये भी रिएक्शन क्या होता है, वेरी स्लो होता है। तो आपको स्लो काइंड ऑफ रिएक्शन समझ में आ गया, राइट। यहाँ पे डेल्टा टी का वैल्यू क्या रहेगा, काफी लार्ज रहेगा, rate of reaction क्या हो जाएगा, बहुत ही स्लो। एग्जाम्पल के लिए आपको पता चल गया है वाटर का formation using hydrogen and oxygen as well as rusting of iron, that means formation of F E three O four on the surface of iron in presence of moisture और एयर, राइट। तो आपको क्लियरली समझ में आ गया कि वेरी स्लो रिएक्शन क्या होता है। अब जो थर्ड काइंड ऑफ रिएक्शन है जो क्या होगा, फास्ट और स्लो के बीच में रहेगा, राइट। तो जो स्लो रिएक्शन है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्लगिश रिएक्शन भी बोलते हैं। Most of the organic reactions mostly क्या होते हैं, स्लो होते हैं, स्लगिश होते हैं। फास्ट जितना भी आयनिक रिएक्शन है, खास करके एसिड बेस जहां भी इन्वॉल्वमेंट होगी, वो रिएक्शन मोस्टली क्या होता है, फास्ट रिएक्शंस होते हैं। अब जो रिएक्शन इन दोनों के बीच में होगा, that means delta T ना तो बहुत ही छोटा होगा और ना ही डेल्टा टी लार्ज होगा, राइट, इंटरमीडिएट कुछ वैल्यू रखेगा। तो उस तरह के रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं मॉडरेट रिएक्शन। क्या बोलते हैं, मॉडरेट केमिकल रिएक्शन। तो गए बताओ कि मॉडरेट रिएक्शन में क्या होगा, डेल्टा टी का वैल्यू, डेल्टा टी क्या होगा, neither very large nor very small, right, neither very large nor very small. ये तो आपको समझ में आ गया डेल्टा टी क्या होगा। तो यहां से जो आपके पास rate of reaction है, राइट, तो ध्यान से देखिए जो rate of reaction है डेल्टा टी ना तो बहुत बड़ा है, अगर ये डेल्टा टी बहुत बड़ा वैल्यू हो जाए तो ये ओवरऑल वैल्यू क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। अगर डेल्टा टी क्या हो जाए, बहुत छोटा हो जाए तो ये ओवरऑल वैल्यू क्या हो जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा। अगर डेल्टा टी क्या है, ना बहुत बड़ा है ना छोटा है, राइट, तो इन बिटवीन है, तो ये भी rate of reaction भी क्या होगा, ना तो ये क्या होगा हाई होगा, ना ही ये क्या होगा लो होगा, राइट। तो ये क्या होगा इस तरह से इन जनरली क्या बोल सकते हैं, मॉडरेट बोल सकते हैं या in between high and low, right. तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, सिंपली क्या बोल देंगे, rate of reaction क्या होगा, इंटरमीडिएट, और क्या बोल सकते हैं, मॉडरेट, राइट। ना बहुत हाई वैल्यू है ना ही बहुत लो वैल्यू। अगर इस तरह के रिएक्शन की बात करें, राइट, तो ये भी बहुत सारे एग्जाम्पल, जैसे आपके पास डिकम्पोजिशन ऑफ हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, एच टू ओ टू है, राइट। तो एच टू ओ टू क्या करता है, डिकम्पोज करता है, किसमें, आपको पता है एच टू ओ और प्लस हाफ ओ टू में। आपने पढ़ रखा होगा मोल कॉन्सेप्ट के अंदर इस रिएक्शंस को, इसके बारे में jee main बहुत डिटेल्स में पूछता भी है, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेंथ क्या होती है, इसका नॉर्मलिटी क्या होता है, कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड के रिएक्शंस को आपको इंपॉर्टेंटली ध्यान रखना है। ये यहाँ नहीं, mole concept concept point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
नाउ इस तरह के रिएक्शन को आपने और भी ऑर्गेनिक में एक पढ़ा होगा, hydrolysis of ester, right. Acid catalyse कर सकते हैं या बेस कैटलाइज, आप किसी भी तरह से उसको कैटलाइज कर सकते हो। तो जैसे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, C H three C double bond O, suppose that C two H five, ये क्या है, इथाइल एसीटेट। क्या है, इथाइल एसीटेट, या आई यू पी ए सी नाम बोलोगे तो क्या हो जाएगा, इथाइल इथेनोएट। इसको क्या करते हैं, सपोज that मैं बेस के साथ रिएक्ट करा दे रहा हूं, किसके साथ, base catalysed N A O H। तो बताइएगा क्या होगा, C H three C double bond O minus and N A plus, right. इसका एक एक्वस सॉल्यूशन मिलेगा, साथ ही में क्या मिलेगा हमें, C H three sorry C two H five O H, that is a ethanol. तो ये सब जो रिएक्शंस हैं ये सब क्या होता है, मॉडरेट रिएक्शन होते हैं, ना ही बहुत ही फास्ट होते हैं ना ही बहुत स्लो होते हैं, राइट। तो कहते आपको बिल्कुल समझ में आ गया कि मॉडरेट क्या होता है। तो अब हमने जो एक टर्म यहाँ पे डिफाइन किया था rate of reaction, तो वो देखते हैं क्या होता है, राइट। उसको हम लोग डिफाइन करते हैं rate of reaction. तो rate of reaction को जनरली हम लोग स्मॉल are से डिनोट करते हैं। और ये देखिए वैल्यू होता क्या है, it is defined as change in concentration of reactant और product per unit time, right. तो सिंपली क्या होगा, it is defined as change in the concentration of reactants or products per unit. Right, clearly समझ में आ रहा है कि rate of reaction को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं कि it is defined as change in concentration of reactant और प्रोडक्ट पर यूनिट टाइम। तो पर यूनिट टाइम में जो रिएक्शन के रेट में चेंज होता है, राइट। रिएक्शन का रेट कहने का मतलब क्या, change in concentration of reactant और change in concentration of product per unit time. Unit time में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के कॉन्सेंट्रेशन में कितना चेंज आ जा रहा है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, rate of reaction. जैसे मैं एक एग्जांपल यहां पे ले लेता हूं कि सपोज that अपने पास दिया हुआ है C H three C O H plus, मान लीजिए आपको कोई अल्कोहल दे दिया गया C H three O H, right. तो ये आपको क्या पता है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये क्या है, मेथनॉल है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल मिलके क्या बनाते हैं, आपने ऑर्गेनिक में पढ़ा होगा, राइट, एस्टर। इसको क्या बोलते हैं, एस्टरीफिकेशन रिएक्शन बोलते हैं, राइट। तो ये क्या बना लेगा आपको, C H three C double bond O C H three, और साथ ही साथ फॉर्मेशन क्या होगा, एच टू होगा। ये अब आपको रिएक्शन दिया हुआ है, राइट। अब आपको बोला जा रहा है कि ये जो आपका एसिटिक एसिड है T equal to zero पे इसका concentration suppose that zero point five mole per litre है, राइट। क्या है, zero point five mole per litre है। अब ये बोलते हैं कि T equal to five second बाद ये जो कॉन्सेंट्रेशन है घटेगा, क्योंकि रिएक्टेंट है तो इसका जो भी कॉन्सेंट्रेशन है वो धीरे धीरे क्या होगा, कम होगा। तो मान लेते हैं ये जीरो पॉइंट फाइव से घट के सपोज that zero point क्या हो गया, फोर मोल पर लीटर। तो अभी हम सिर्फ रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में बात करें, राइट। तो अब ध्यान से देखिए rate of reaction क्या होगा यहाँ पे, rate of reaction mainly हम लोग किसके रेस्पेक्ट में निकाल रहे हैं, राइट, एसिटिक एसिड के रेस्पेक्ट में। तो लिख सकते हैं with respect to C H three C O H, या आप सिंपली rate of reaction अभी इसकी बात करें तो क्या होगा, तो देखिए चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन, तो क्या बोलते हैं, फाइनल माइनस इनिशियल। चेंज कब भी निकालते हैं तो क्या निकालते हैं, फाइनल माइनस इनिशियल, राइट। तो हम लोग क्या लिखेंगे, final concentration minus initial concentration by T two minus T one, change in time. देखिए फाइनल कॉन्सेंट्रेशन कितना, zero point four mole per litre और इनिशियल कितना है, zero point five mole per litre. तो ये कितना हो जाएगा डिफरेंस, देखिए फाइनल माइनस इनिशियल, तो आपको पता है minus zero point one mole per litre. और यहां ध्यान से देखिए बिल्कुल टाइम क्या है, टाइम इनिशियली जीरो सेकेंड था और फाइनली कितना फाइव सेकेंड है, तो फाइव माइनस जीरो कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये बताओ ये क्या हो जाएगा, फाइव सेकेंड। तो इस वैल्यू को आप यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हो, राइट। तो जो भी वैल्यू आएगा zero point one by five, तो आप क्या करो, इसको जीरो पॉइंट से इसको डिवाइड कर दो, तो इसको सिंपली क्या करते हैं आप टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू, क्या जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू। और यूनिट देखो ध्यान से, mole per litre per second, unit क्या हो जाएगा mole per litre per second. तो यहां से अपना जो ये एक चीज ध्यान रखिएगा, यूनिट जो rate of reaction का है वो ऑलवेज क्या आएगा, ये हमेशा ध्यान से देखो, ये ऑलवेज क्या आएगा, राइट। यूनिट की अगर हम बात करें तो इसका यूनिट ऑलवेज क्या आएगा, चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, मोल पर लीटर, आपको पता है, और डिवाइड किसे कर देंगे, टाइम से, तो क्या हो जाएगा पर सेकेंड। तो ये वैल्यू आपको हमेशा ही ध्यान रखना है कि rate of reaction, राइट। तो अभी हमने किसके रेस्पेक्ट में निकाला, रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में, तो ये वैल्यू क्या आया, माइनस आएगा, राइट। ये साइन, सिंबल ऑफ साइन के साथ देख सकते हो, minus zero point zero two mole per litre per second. तो क्लियर है, इसका यूनिट क्या होगा, mole per litre per second. तो rate of reaction के बारे में हमेशा क्या ध्यान रखोगे, उसका यूनिट क्या होता है, mole per litre per second, ये ऑलवेज ही होगा।
और सिर्फ अगर आपको rate of reaction लिख दे, जैसे मैंने यहाँ विथ रिस्पेक्ट टू क्या लिखा, रिएक्टेंट, इसलिए ये वैल्यू निगेटिव आया। जब ये वैल्यू आप प्रोडक्ट के रेस्पेक्ट में निकालोगे तो क्या आएगा, पॉजिटिव वैल्यू आएगा, राइट। तो निगेटिव वैल्यू ये बताता है कि रेट रिएक्शन क्या हो रहा है, रिएक्टेंट धीरे धीरे घट रहा है। निगेटिव साइन सिर्फ यहाँ पे जो माइनस साइन है, या माइनस साइन क्या बता रहा है कि रिएक्टेंट धीरे धीरे बस क्या हो रहा है, घट रहा है। अगर प्रोडक्ट के रेस्पेक्ट में लिखते तो ये वैल्यू क्या आता आगे, पॉजिटिव, जो कि आगे हम लोग देखने भी वाले हैं, क्या आता, पॉजिटिव आता। इसका मतलब क्या है, प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन धीरे धीरे बढ़ रहा है। तो ये क्लियर है आपको rate of reaction किसको बोलते हैं, change in concentration of reactants और products per unit time, right. तो यूनिट टाइम में कितना रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के कॉन्सेंट्रेशन में चेंज आता है वही क्या कहलाता है, rate of reaction. अगर एस आई यूनिट की बात करें तो rate of reaction का एस आई यूनिट हमेशा ही हमेशा क्या होगा, mole per litre per second. तो I hope guys कि ये क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखेंगे different type of rate of reactions को।
इसमें मैथ में नहीं है।
तो गाइस नेक्स्ट जो है हम लोग rate of reaction की बात कर रहे थे, तो इसमें मेनली जो दो तरह के रिएक्शंस के रेट की बात करेंगे। एक होता है आपका एवरेज rate of reaction, जबकि जो दूसरा है वो क्या होता है, instantaneous rate of reaction. Already आप इसको फिजिक्स और मैथ्स में बहुत बार एवरेज और इंस्टेंटेनियस वर्ड को पढ़ रखे होंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि एवरेज rate of reaction क्या होता है, राइट गाइस। तो it is it is change in concentration concentration of reactant or product, reactant or product in an, हम लोग इसको इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, in an interval of time, right. किसी पार्टिकुलर इंस्टेंट पे नहीं, क्या कर सकते हैं, change in concentration of reactant और product in an interval of time. तो देखिए आप एक पार्टिकुलर इंटरवल में जो rate of reaction में चेंज होता है, सपोज that कोई एक रिएक्टेंट है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, प्रोडक्ट में हो रहा है, राइट। किस में कन्वर्ट हो रहा है, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। तो यहाँ पे जो अगर हमको आर एवरेज को डिफाइन करना है, राइट, are क्या होता है, rate of reaction को, और अगर हम एवरेज की बात करें तो ये आपका क्या होगा, ध्यान से देखिए, change in concentration of reactant और प्रोडक्ट, राइट। तो सपोज that मैं रिएक्टेंट्स के टर्म में लिखता हूं तो क्या हो जाएगा, रिएक्टेंट का फाइनल कॉन्सेंट्रेशन माइनस रिएक्टेंट का Initial concentration by final time जो भी है T two minus T one. तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, change in concentration of reactant by change in concent, नीचे क्या होगा, बाय टाइम का interval, that is your delta T. तो अब यहां ध्यान से देखिए, ये वैल्यू क्या पॉजिटिव आएगा या निगेटिव? तो आपको पता है कि रिएक्टेंट जब रिएक्शन होगा तो रिएक्टेंट किस में जाएगा, प्रोडक्ट में। रिएक्टेंट किस में जाएगा, प्रोडक्ट में। तो कुछ समय के बाद रिएक्टेंट धीरे धीरे क्या होगा, घटता हुआ जाएगा। That means final जो कॉन्सेंट्रेशन है वो क्या होगा, कम होगा। तो फाइनल माइनस इनिशियल कर रहे हैं, मतलब क्या कर रहे हैं, ज्यादा। यहाँ देखिए फाइनल क्या होगा, कॉन्सेंट्रेशन। अब इसको समझो, कोई रिएक्शन है, रिएक्टेंट किस में जा रहा है, प्रोडक्ट में जा रहा है, तो रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन घटेगा और प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, बढ़ेगा। तो फाइनल रिएक्टेंट का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो क्या रहेगा, कम रहेगा। तो कम में किसी बड़ा नंबर को घटाएंगे तो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है ज्यादा रहेगा और ये क्या होगा, कम होगा। इन जनरली हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि जो रिएक्टेंट का फाइनल कॉन्सेंट्रेशन है वो ग्रेट सॉरी क्या होगा, लेस देन, क्या होगा, लेस देन रिएक्टेंट का इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, राइट। तो इस केस में ये वैल्यू क्या आएगा, निगेटिव। वैल्यू क्या आएगा, निगेटिव। तो अब देखिए इस निगेटिव वैल्यू का मतलब क्या है, या निगेटिव साइन का मतलब क्या है। तो सिंपली देखिए, negative sign indicates that concentration of reactant is decreasing, indicates that concentration of reactant reactant decreases, या सिंपली क्या बोल सकते हैं, डिक्रीजिंग। तो राइट, यहां से आपको समझ में आ गया कि एक पार्टिकुलर है, जैसे कि आपको दो सेकंड, पांच सेकंड, दस सेकंड का एक इंटरवल दे देगा, एक घंटा, दो मिनट, कुछ भी आपको टाइम इंटरवल दिया रहेगा। उस टाइम इंटरवल में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के कॉन्सेंट्रेशन में क्या चेंजेज आते हैं उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एवरेज rate of reaction. ये चीज क्लियरली समझ में आ गया। नाउ अगर हम बात करें इंस्टेंटेनियस rate of reaction की, राइट, तो ये क्या हो जाएगा कि यहां भी कॉन्सेंट्रेशन के चेंज की ही बात करेंगे, लेकिन at a particular instant, right. तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, it is change in concentration of reactant और product at any instant, किसी एक पार्टिकुलर टाइम पे, राइट, किसी एक पार्टिकुलर इंस्टेंट पे रिएक्शन, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के अंदर क्या चेंज आए हैं, राइट। जैसे सपोज that कि आप देख रहे हो, अभी घड़ी आपने देखा क्या हो रहा है, तीन बज रहे हैं एग्जैक्ट, तो जस्ट उसी टाइम पे क्या चेंज आया, that means एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर कितना चेंज आता है रिएक्शन, मतलब क्या हो गया रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के कॉन्सेंट्रेशन में, राइट। तो इसको हम लोग किससे दिखाएंगे, राइट। ये सिमिलरली समझ जाओ, कोई कोई एक रिएक्शन है जहां पे क्या हो रहा है, रिएक्टेंट किस में कन्वर्ट हो रहा है, प्रोडक्ट में, राइट, सिंपल है। अब यहां ध्यान क्या देना है कि इसको हम कैसे दिखाते हैं, are I N S, short में मैं इंस्टेंटेनियस को ऐसा लिख देता हूं आर। इसको आप लोग कैसे दिखाओ दिखाओगे, चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन, तो इसमें डी वर्ड यूज करते हैं, डी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ are मतलब reactant by D T, right. Simply समझ में आ गया। और इसको अगर आपको एवरेज के टर्म में दिखाना है तो आप यहीं पे लगा दो लिमिट, जहां पे आपका क्या होगा, del T tending to zero del in concentration of reactant by del of T, right. Simply समझ में आ गया। और ये आपको पता है ये वैल्यू क्या है, यहां से आप क्लियरली देख के बताओ ये वैल्यू क्या है, एवरेज रेट, राइट। तो सिमिलरली इसको हम लोग ऐसा बोल सकते हैं, limit del T tends to zero, और यहां हम क्या लिख सकते हैं, R average. That means simply है कि आर एवरेज में अगर आप क्या करो, ध्यान से देखो, आर एवरेज में क्या करो, del T tending to zero कर दो, तो ही आपका क्या निकल के आता है, आर इंस्टेंटेनियस. अब रही बात साइन की, राइट गाइज, साइन की, तो अगर रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन लिखेंगे तो वो हमेशा क्या होगा, डिक्रीज करेगा और निगेटिव साइन आएगा। अगर मैं यहाँ पे प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन लिखता हूं तो यहाँ पे साइन क्या आएगा, पॉजिटिव। इसका मतलब सिंपली क्या है कि प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, इंक्रीज करेगा। क्या करेगा, प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज करेगा। तो एक आपको बहुत ही सिंपल सा रिलेशन आ गया, आर इंस्टेंटेनियस को क्या लिख सकते हो, limit del T tending to zero, और यहां पे आप क्या लिख लोगे, आर एवरेज, राइट। तो आपको सिमिलरली समझ में आएगी कि इंस्टेंटेनियस rate of reaction को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं। चलिए इसको हम एक ग्राफ से समझते हैं। सपोज that ये आपको क्या दिया हुआ है कि y axis पे आपको दे दिया, this is y axis, और यहां पे आपको दिया हुआ है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ, सपोज that मैं लिख देता हूं रिएक्टेंट, क्या लिख दे रहा हूं, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, और इस एक्सिस पे मैं ले ले रहा हूं टाइम को। तो आपको पता है कि एक इनिशियल कोई कॉन्सेंट्रेशन होगा रिएक्टेंट का, राइट, इनिशियली कुछ ना कुछ अमाउंट हमने लिया होगा, तो सपोज that उसको हम लोग यहाँ पे क्या दिखा देते हैं, are not से, वो वैल्यू क्या ले लेते हैं, are not से। या फिर आप इसी वैल्यू को क्या लिख सकते हो, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन को सपोज that आपने सी नॉट से दिखा दिया।
अब कुछ टाइम के बाद ये क्या होगा, घटेगा इस तरह से, सिमिलर है। तो मान लीजिए कि एक पर्टिकुलर टाइम पे हमने कॉन्सेंट्रेशन चेक किया, right, suppose that this is a time T one, तो इस जगह कॉन्सेंट्रेशन क्या है, सी वन। अगर इस पॉइंट पे हमें देखना है, राइट, तो इस जगह पे कॉन्सेंट्रेशन मान लो ये टाइम क्या है, टी टू है, तो ये कॉन्सेंट्रेशन क्या है, सी टू है। तो आपको पूछा जाएगा average rate of reaction, suppose that हमको क्या बोल दिया, जीरो से टी टू तक में निकालने के लिए, तो हमें क्या करना है, जीरो से टी टू तक अगर निकालना है, राइट, या आपको इन दो इंटरवल, दो पॉइंट के बीच में निकालना है, क्या एवरेज rate of reaction रहा होगा, कहां से, टी वन से टी टू के बीच में। तो यहां से हम आर एवरेज क्या लिख सकते हैं, सिंपली है, final concentration minus initial concentration, that is your C two minus C one. अब बाय टाइम कितना लग गया, अब ध्यान से देखो, T two minus T one, time क्या हो जाएगा, T two minus T one. तो बहुत ही सिंपल है, इस पॉइंट को आप ऐसे भी समझ सकते हो, राइट, क्लियरली। ये एंगल क्या हो जाएगा, थीटा, तो टेन थीटा आप समझ लेते हो, this height by this height, तो ये हाइट कितना हो जाएगा, C two minus C one, minus sign आएगा, T two minus T one. तो एवरेज हम क्या निकालते हैं, किसी एक इंटरवल में, राइट, एक टाइम का इंटरवल है, यहाँ पे हम लोग क्या निकालते हैं, एवरेज rate of reaction. अगर यही हमें यहाँ पे इंस्टेंटेनियस rate of reaction निकालना होता तो इसको ध्यान से देखिए ये कैसा हो जाएगा, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखो कि सपोज that initial concentration, इस पे मैं अभी भी रिएक्टेंट को ले ले रहा हूँ, ये वैल्यू कुछ इस तरह से, इसमें क्या होगा, किसी एक पार्टिकुलर टाइम सपोज आपको दे दिया गया, इस टाइम पे आपको एवरेज rate of reaction या इंस्टेंटेनियस निकालना है, तो बताओ यहाँ पे एवरेज डिफाइन होगा या इंस्टेंटेनियस डिफाइन होगा। हम एक पार्टिकुलर इंस्टेंट की बात करें, कोई टाइम का मैंने इंटरवल नहीं ले रखा है, एक पार्टिकुलर पॉइंट पे, तो बस आपको कुछ करना नहीं है, इस पार्टिकुलर पॉइंट को मिला देना है ग्राफ से, और इस पॉइंट पे बस आपको एक स्लोप ड्रॉ कर लेना है, राइट, ये क्या कर लेना है, स्लोप ड्रॉ कर लेना है। तो this is your angle theta, simple, ये एंगल क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। जैसे आप इसको बोल सकते हो, इस वैल्यू को क्या बोल सकते हो कि ये जो आपका एंगल है ये वाला थीटा है, अगर मैंने थीटा इधर से ले रखा है तो यहाँ पे देखो इस पॉइंट पे क्या डिफाइन किया हमने, इंस्टेंटेनियस rate of reaction, किसका, रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में, ये आपका क्या है, ओरिजिन है, सिंपल है। तो हमें बस इसका क्या लिख देना है, स्लोप लिख देना। यहाँ पे आर इंस्टेंटेनियस जैसे ही पूछेगा हम लोग क्या लिखते हैं, D concentration of R by D T. आपको सिंपल सिंपली दिख रहा है, राइट। ये वैल्यू रिएक्टेंट के टर्म में लिखेंगे तो हमेशा माइनस साइन होता है, उसको आप खुद समझ सकते हो, और थीटा भी आपको यहाँ नाइन्टी से एबव दिख रहा है, तो इसलिए आप समझ जाओगे साइन क्या आएगा, निगेटिव आएगा। और इसी को अब देखो D R by D T, ये आर है टी है, तो इसका स्लोप क्या हो जाएगा, slope D R by D T, that mean simply क्या हो जाएगा, टेन थीटा, ये जो थीटा एंगल है। ये चीज आपको क्लियरली समझ में आ गया कि इंस्टेंटेनियस कैसे डिफाइन करते हैं किसी पार्टिकुलर टाइम पे, और जब हम प्रोडक्ट के केस में दिखाते हैं तो कैसे, सॉरी जब हम एवरेज दिखाते हैं तो कुछ इस तरह से दिखाते हैं। तो ये गाइज आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा क्या होता है, ठीक है।
नाउ अब अगर इसी को हमें प्रोडक्ट के केस में दिखाना होता, राइट, कि एवरेज रेट, तो आपको इस बार मैं क्या ले ले रहा हूँ, प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन और इस पे टाइम। तो आपको सिंपली समझ जाना क्या होगा, एक particular time, suppose that this is a T one and this is a T two. तो मान लेते हैं कि इस पॉइंट पे प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, पी टू है, और यहाँ पे क्या है, पी वन है। तो यहाँ से बताओ रेट कैसे डिफाइन करेंगे, P two minus P one by T two minus T one. बहुत ही सिंपल है, प्रोडक्ट के टर्म में लिख सकते हो। और प्रोडक्ट के टर्म में ये वैल्यू क्या आएगा, ऑलवेज पॉजिटिव। ये वैल्यू क्या आएगा प्रोडक्ट के केस में, पॉजिटिव। जैसे इस केस में ये वैल्यू क्या आ रहा था, निगेटिव आ रहा था, तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा प्रोडक्ट के टर्म में, rate of reaction final minus initial, final time minus initial. तो ये बस साइन जो निगेटिव या पॉजिटिव है ये क्या दिखाता है कि ये प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है और रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन घट रहा है। सिमिलरली इस केस में अगर आपको दिखाना हो प्रोडक्ट का, तो आप कैसे दिखाओगे, simply this is the concentration of product and this is your time. तो मान लीजिए आपको किसी एक पार्टिकुलर इंस्टेंट पे दिखाना है, राइट, मान लेते हैं ये क्या है, एक पार्टिकुलर टाइम है। तो बस आपको क्या करना है, उस पॉइंट पे डायरेक्ट एक स्लोप ड्रॉ कर लेना है और ये जो थीटा आएगा आर इंस्टेंटेनियस को हम लोग सिंपली क्या बोलेंगे, d concentration of product by D T, और ये वैल्यू क्या आ जाएगा, टेन थीटा। और देखो इस थीटा में नाइन्टी से छोटा है इसलिए टेन थीटा क्या आएगा, पॉजिटिव वैल्यू आएगा। तो आपको जो एवरेज rate of reaction और इंस्टेंटेनियस rate of reaction है गाइस क्लियरली समझ में आया होगा। तो आगे हम लोग कुछ स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट के रिलेशंस को देखेंगे इस rate of reaction से, जो कि आपके एन सी ई आर टी में भी गिवन है और आपके even exam point of view के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है। तो गाइस स्टे ट्यून।